हेलो क्लास टेंथ, आज हम Chapter नंबर 8 की Exercise 8.3 का कुछ इंट्रोडक्शन करते हैं पहले, उसके बाद Exercise 8.3 भी करेंगे। Exercise 8.3 से पहले आपका एक टॉपिक है, वो है trigonometric ratio of complementary angles. अब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स आपको याद होंगे, नाइन्थ क्लास में भी आपने पढ़ा था कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स वो होते हैं, सपोज करो आपके पास दो एंगल है ए एंड बी, अगर ए प्लस बी आपका 90 डिग्री आता है तो वो दोनों आपस में कॉम्प्लीमेंट्री है, और अगर आपको याद हो तो ए प्लस बी अगर 180 हो तो उनको क्या कहते हैं हम, सप्लीमेंट्री एंगल। ठीक है, तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के भी कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, उसके हिसाब से क्या है देखो, सपोज करो आपको कोई एंगल दे रखा है साइन 30 डिग्री, ठीक है, या सपोज करो आपको 35 डिग्री दे रखा है, ठीक है, साइन 35, क्या इस साइन 35 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, साइन 90 माइनस कितना, 55, ठीक है, क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ, जो ये 35 था इसको मैंने कैसे लिख दिया, 90 माइनस 55, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, क्योंकि देखो 35 तो ये इसके इक्वल ही है, साइन को हमने साइन रखा, ठीक है, ऐसे ही मान लो साइन 15 आपको गिवन है, तो क्या इस साइन 15 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 90 माइनस 75 लिख सकते हैं, कोई गलत बात नहीं इसमें। अब आपकी जो trigonometric ratio of complementary angle है इसमें कुछ आइडेंटिटीज है, वो क्या है कि इस तरह की वैल्यू जो है sine 90 minus any angle, 90 minus any angle वो किसके इक्वल हो जाएगा, कोस और वही एंगल, ठीक है, जो ये एंगल है ना इसके इक्वल, ठीक है, ऐसे ही ये किसके इक्वल होगा, कोस और यहाँ 75 है तो 75 डिग्री, ठीक है, तो यहाँ से आइडेंटिटी आपकी क्या बनती है, साइन 90 माइनस ए, ए आपका कोई भी कोई एंगल है, ठीक है, तो साइन 90 माइनस ए किसके इक्वल होगा, Cos A के, ठीक है, ऐसे ही कोस 90 माइनस ए वो किसके इक्वल होगा, साइन ए के, ठीक है, ये दोनों आपस में इंटरचेंज होंगे। अगर साइन 90 माइनस ए है तो वो Cos A के इक्वल, और कोस 90 माइनस ए है तो वो साइन ए के इक्वल। ऐसे ही मान लो tan 90 माइनस ए, तो tan 90 माइनस ए किसके इक्वल होगा, Cot A के, और कोट 90 माइनस ए किसके इक्वल होगा, टेन ए के, ठीक है। ये दोनों आपस में चेंज होंगे और लास्ट आपका जो पेयर बच गया वो क्या है, कोसिकेंट। तो कोसिकेंट 90 माइनस ए किसके इक्वल होगा, सीकेंट ए के, और सीकेंट 90 माइनस ए किसके इक्वल होगा, कोसिकेंट ए के, ठीक है। ए आपका कौन सा एंगल है, जो यहाँ पे जो एंगल है ना वही ए होगा आपका, ठीक है। तो ये जो तीन पेयर है या छह आइडेंटिटी है इनको याद रखना अब आपने, ठीक है। इनके हिसाब से हम कुछ एक एग्जाम्पल सोल्व करते हैं, आपको क्लियर होगा काफ़ी कुछ। तो एग्जाम्पल नंबर नाइन करते हैं सबसे पहले हम, ठीक है, इनको याद रखना। एग्जाम्पल नंबर नाइन को सोल्व करते हैं हम। एग्जाम्पल नंबर नाइन में क्या है, देखो आपको गिवन है tan sixty five degree divide में कोट 25 डिग्री, ठीक है। टेन 65 डिग्री डिवाइड में कोट 25 डिग्री। अब हम क्या करेंगे, इनमें से एक को चेंज कर लेंगे इसके हिसाब से। जो ये टेन सिक्सटी फाइव है, सबसे पहले हम इसको क्या लिख देंगे, tan ninety minus ninety minus twenty five, ठीक है। जो टेन सिक्सटी फाइव है उसको हम ये भी तो लिख सकते हैं टेन और सिक्सटी फाइव को नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव। अब नीचे क्या हो जाएगा, कोट ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब tan ninety minus twenty five किसके इक्वल होगा, कोट ट्वेंटी फाइव के। तो ऊपर क्या आ गया आपका कोट ट्वेंटी फाइव और नीचे क्या है कोट ट्वेंटी फाइव, तो दोनों सेम है तो कट गए, आंसर क्या आ गया वन, ठीक है। रीजन क्या लिखोगे यहाँ पर, because tan ninety minus A is equal to cot A, ठीक है। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर नाइन। अब हम करते हैं एक और क्वेश्चन कर लेते हैं हम। जैसे कि आपको गिवन है cos 48 degree minus sine 42 degree, ठीक है। ये कोई ये क्वेश्चन गिवन है आपको cos 48 माइनस साइन 42, इसको सॉल्व करते हैं। क्या करो आप, इनमें से किसी एक को चेंज कर लो, मैं इसको चेंज कर रहा हूँ। कोस 48 को ऐसे लिख सकते हैं हम 90 माइनस 42, माइनस में इसको चेंज नहीं करूँगा मैं, ठीक है। 48 को मैंने ऐसे लिख दिया। अब कोस 90 माइनस एंगल कोई भी वो किसके इक्वल होता है, Sin A के, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, cos 42, सॉरी साइन 42, ठीक है, इस माइनस में साइन 42 ये वाला, ठीक है। अब दोनों सेम है तो आंसर क्या आ गया आपका जीरो, ठीक है। अब हम करते हैं एग्जाम्पल नंबर टेन करते हैं। Example number ten, example number ten में आपको क्या गिवन है, ठीक है, एग्जाम्पल नंबर 10 में देखो, उससे पहले मैं ये आइडेंटिटी दोबारा लिख देता हूँ। क्या है, sine 90 minus A is equal to cos A and cos 90 minus A is equal to sine A. ठीक है, तो आइडेंटिटी, अब क्वेश्चन है आपका एग्जाम्पल नंबर 10 में क्या, sine three A is equal to cos A minus twenty six, ये गिवन आपको ए की वैल्यू फाइंड करनी इसमें, हाँ ए की वैल्यू फाइंड करनी और ए आपका एक्यूट एंगल है यानी 90 डिग्री से तो कम है। अब हम क्या करेंगे, इस साइन थ्री ए को हम इसके हिसाब से चेंज कर लेंगे। इस साइन थ्री ए को हम क्या लिख सकते हैं, कोस 90 माइनस थ्री ए लिख सकते हैं। देखो cos 90 minus three A, cos 90 minus three A किसके इक्वल होगा, Sin A के। अब यहाँ पे ए की जगह थ्री ए है तो थ्री ए आ गया। ठीक है, ये आइडेंटिटी ऐसे लिख सकते हैं हम। इज इक्वल टू में क्या है, Cos A minus twenty six. अब कोस से कोस कंपेयर करें अगर हम, तो हमारे पास क्या आ गया, 90 माइनस थ्री ए जो है वो किसके इक्वल है, ए माइनस ट्वेंटी सिक्स के। ठीक है, कंपेयर करने का मतलब ये है, देखो यहाँ पे ये दोनों एंगल आपको इक्वल गिवन है ना, इक्वल, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ जो एंगल है वो इस एंगल के इक्वल है, तो हमने एंगल को इक्वल रखा। अब यहाँ से ए की वैल्यू फाइंड करनी है तो वो किसके इक्वल आएगी, 90, ये माइनस का इधर आके प्लस का 26 is equal to A, minus का तो उधर जाके प्लस का थ्री ए, ये कितना हो गया फोर ए और ये हो गया one one six, one one six divide में four is equal to A, A की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से 29 डिग्री। ठीक है, तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर 10। यहाँ से ए की वैल्यू 29 आ गई और ए हमारा एक्यूट एंगल है। ठीक है, अब हम करते हैं एग्जाम्पल नंबर 11। एग्जाम्पल नंबर 11 में क्या है, आपको कोट 85, कोट 85 प्लस में कोस 75 डिग्री ये आपको गिवन है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, express this in terms of trigonometric ratio of angle between 0 and 45। ठीक है, अभी देखो ये 85 और 75 0 से भी बड़े हैं, 45 से भी बड़े हैं। आपको करना क्या है, इनको चेंज करना है, 0 से तो बड़े हो और 45 से छोटा हो, इस टाइप के एंगल में इनको चेंज करना है। हम क्या करेंगे, देखो इस कोट 85 को हम ऐसे लिख सकते हैं, कोट 90 माइनस 5 लिख सकते हैं, 90 माइनस 5 लिख दिया 85 को, और ऐसे ही इसको क्या लिख देंगे हम, कोस 90 माइनस 15। ठीक है, अब देखो कोट 90 माइनस 5 किसके इक्वल होता है, cot 90 minus A is equal to tan A, तो यहाँ से क्या आ जाएगा टेन फाइव प्लस में कोस 90 माइनस फिफ्टीन किसके इक्वल होता है? कोस के हिसाब से देखो, cos 90 minus A is equal to sine A, तो ये हो जाएगा साइन 15, ठीक है। अब देखो यहाँ 5 और यहाँ 15 दोनों ही 0 और 45 के बीच में है, तो ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, ये एग्जाम्पल तो मैंने आपको करा दिया, अब आपको Exercise 8.3 जो है एक बार ट्राई करनी है। नेक्स्ट पार्ट में हम Exercise 8.3 भी करेंगे, ठीक है। और कोई डाउट हो इस आइडेंटिटीज में या किसी भी एग्जाम्पल में तो वो आप पूछ सकते हो। Okay, thank you.